सजना मानदा नहीं ये दिल तेरे लिए हर पल तेरी खैर मंगदा रहे। तू जो नैना च पिलाया है शराबी रंग लाया तेरे इश्क च होया मैं मलंग सजना। तेरी डोरियाँ नू लेके दिल दे उत्ते बह के।
हेलो एवरीवन, तो आज की वीडियो हम लेकर के आ गए हैं one of the best private college in West Bengal, that is Netaji Subhash engineering college. काफी सारे बच्चों का कमेंट आ रहा था कि Netaji subhash engineering college की भी रिव्यू वीडियो लेकर के जल्दी से जल्दी ले आओ भैया, ठीक है। तो इसलिए मैंने इस प्यारे से वीडियो को लेकर के आया हूं। आज की वीडियो में हम पूरे डिटेल में एनालिसिस करने वाले हैं कि भाई Netaji subhash Chand-, subhash engineering college में हमें एडमिशन लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, ठीक है। इसकी हाईएस्ट प्लेसमेंट क्या जाती है, इसका कैंपस कैसा है भाई, और ये क्या, कहाँ पर स्थित है, हम लोग किस तरीके से यहाँ पर जा सकते हैं, कितना इसका cut off होगा, कितना रैंक, अ, पर हमें एडमिशन मिल सकते हैं, इन सारे चीज़ों पर हम डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। तो, अ, सबसे पहले बात यहाँ पर देखो, आप सभी को दिख रहा होगा भाई कि जो Netaji subhash engineering college है इसका कुछ कैंपस का एक मैंने फोटो लेकर के आ रखा है, ठीक है। ये स्टेब्लिश हुआ था भाई 1998 में। कहाँ कब स्टेब्लिश हुआ था? 1998 में, जो कि टेक्नो ग्रुप का बहुत ही पुराना कॉलेज है। एक टेक्नो ग्रुप का बहुत ही इंपॉर्टेंट एंड पूरा, अ, बहुत ही, अ, बेहतर एंड सबसे ओल्डेस्ट कैंपस कहा जाता है टेक्नो ग्रुप का, ठीक है। इसका जो कॉलेज टाइप है भाई ये प्राइवेट कॉलेज है। इसका एड्रेस अगर हम देख लें तो यहाँ टेक्नो सिटी गरिया में स्थित है भाई। ये जो कॉलेज है वो आपका गरिया कलकत्ता में स्थित है, ठीक है। और इसकी जो पिन कोड है seven double zero one five two इसका पिन कोड है, ठीक है भाई। नेक्स्ट हम बात करते हैं भाई आ, इसके कॉलेज के बारे में कुछ कुछ चीजें जान लेते हैं कि भाई इसमें कौन के किसके किसके थ्रू ये अप्रूव्ड है, अफिलिएटेड है एंड इसका एक्रेडिटेशन क्या क्या है, ठीक है। तो देखो सबसे पहला बात अप्रूव्ड बाय द AICTE, जिसका जो आप लोगों के दिमाग में आता है ना भाई कि अप्रूव है या नहीं है ये AICTE से है, तो ये अप्रूव है कॉलेज भाई एंड अफिलिएटेड टू मकाउट, ठीक है। किससे अफिलिएटेड है भाई? मकाउट से, ठीक है। एंड एक्रीडिएटेड बाय NBA, ठीक है। ये आपका एक्रीडिएटेड किसके बाद है, किसके थ्रू है भाई? NBA के थ्रू एंड नैक के थ्रू, ठीक है। एंड रैंक्ड बाय NIRF, ठीक है। अ, ये रैंक, अ, किसके द्वारा किया गया है? NIRF के द्वारा, ठीक है। आपका 2020 में, 2020 में NIRF ranking इसको दिया गया था, ठीक है भाई। चलिए आगे हम बात कर लेते हैं कॉलेज कनेक्टिविटी की। तो कॉलेज में हम लोग किस तरीके से पहुंच सकते हैं, कहां से इसकी कनेक्टिविटी कितनी प-, क्या, मतलब कैसे हम लोग यहां पर पहुंचा जा सकता है। तो जो बच्चे फला-, फ्लाइट के थ्रू ट्रैवलिंग करके आएंगे वो कलकत्ता एयरपोर्ट से उन्हें 19 किलोमीटर जाना पड़ेगा, ठीक है भाई।
19 किलोमीटर जाना पड़ेगा। एंड जो बच्चे हावड़ा से आएंगे, मतलब ज-, जो ट्रेन के थ्रू आएंगे, वो हावड़ा जंक्शन से 25.8 किलोमीटर जाना पड़ेगा। कहाँ से? हावड़ा जंक्शन से, ठीक है भाई। इसकी डिस्टेंस कितने हैं? 25.8 किलोमीटर, मतलब पकड़ लो वही दो, आ, आ, मतलब कुछ, आ, कह सकते हैं हम लोग कुछ एक घंटे का रास्ता है, ठीक है भाई। चलिए आगे हम बात कर लेते हैं मोड ऑफ एडमिशन की। तो देखो इस कॉलेज के अंदर आप अगर प्रवेश लेना चाहते हो तो आपका एंट्री के लिए आपके पास तीन गेट है। पहला तो आप Wbjee दे करके जा सकते हो, जिसके थ्रू 80% स्टूडेंट Wbjee के थ्रू यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। एंड jee main के थ्रू अगर हम बात कर लें तो 10% सीट जो है वो jee main के थ्रू फिलअप किया जाता है। एंड बाकी का जो 10% सीट है वो आपका किसके थ्रू किया जाता है भाई? मैनेजमेंट कोटा के थ्रू किया जाता है, ठीक है। अभी आगे हम लोग कट ऑफ की चर्चा करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला बात हम लोग Wbjee की कट ऑफ की बात कर लें तो Wbjee के थ्रू अगर आप इस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हो तो यहाँ पर कुछ ब्रांचेज का मैंने लाया है, जैसे BTech computer science and engineering CSE का हम लोग बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो इसका, आ, इसका जो ये है, ठीक है भाई, वो कितना रैंक तक होता है, तो 75,903 रैंक तक आपको यहाँ पर Wbjee के थ्रू मिल जाता है। एंड IT branch अगर लेना चाहते हो तो आपका 95,184, ठीक है। अगर AIML लेना चाहते हो तो वन लाख टू फिफ्टी फाइव, ठीक है। एंड जो computer science and business system की बात कर लो तो आपका ग्यारह, सॉरी, एक लाख पंद्रह हजार दो सौ छियासी रैंक तक, ठीक है। एंड बीटेक इन ईसी की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर आपका, अ, two, one lakh twenty eight thousand four hundred eighty seven rank तक मिल जाता है, ठीक है भाई। आगे बात कर लेते हैं jee मेंस के थ्रू हम लोग कितने, अ, रैंक तक जा सकते हैं। तो सीएसई की बात कर लें तो आपका कहाँ तक, अ, आठ हजार, अ, sorry, eighty eight thousand, eighty eight thousand four hundred twenty five rank तक हम लोग इसमें एंट्री ले सकते हैं, ठीक है भाई। आगे बात कर लेते हैं artificial intelligence and machine learning मतलब AIML की, तो ये one lakh twenty nine thousand two hundred fifty seven तक इस कॉलेज में हम लोग एडमिशन ले सकते हैं। साथ ही साथ IT branch की बात कर लें तो one lakh thirty four, thirty four thousand four hundred seventy three rank तक। And computer science and business system की बात कर लें तो आपका one lakh fifty five thousand two hundred ninety five जो कि सीएससी का स्पेशलाइजेशन ब्रांच है। एंड नेक्स्ट इसी की बात कर लें तो वो आपको एक लाख इकहत्तर हजार रैंक तक आपको ये मिल जाता है, ठीक है भाई। तो ये जो कट ऑफ था ये आपका 2022 के हिसाब से था, ठीक है। 2023 की कट ऑफ अभी हमारे पास लेटेस्ट अपडेट नहीं है, ठीक है। जैसे ही आ जाता है हमारे पास हम आपको उसका भी अपडेट दे देंगे, ठीक है। तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, सबसे पहले अपडेट आपको यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है भाई। अब कॉलेज के अंदर जब हम लोग जाते हैं तो उसके पहले हम लोग सोचते हैं कि भाई यहाँ का प्लेसमेंट रिकॉर्ड क्या है, क्या इस कॉलेज का आरओआई क्या है, मतलब इस कॉलेज में हम लोग जाने के बाद क्या हम लोग कहाँ तक का प्लेसमेंट ऑफर का, मतलब यहाँ पर कौन-कौन सी कंपनी आती है, किस-किस कंपनी में हम लोग जा सकते हैं, क्या वो हमें कितने के प्लेसमेंट ऑफर कर सकते हैं, ठीक है। तो इन सारे चीजों पर आ, भी आप सभी बच्चों का एक क्वेश्चन उठता होगा, ठीक है। तो प्लेसमेंट रिकॉर्ड की अगर हम बात कर लें तो देख लो two zero, two zero, eighteen में ये जो कॉलेज था इसके अंदर आपका चार सौ, फोर हंड्रेड एटी फोर बच्चों का प्लेसमेंट हो गया था। फिर थोड़ा सा टू जीरो नाइनटीन में आ, ये घटा था एंड फिर टू जीरो ट्वेंटी में ये वापस से फिर इंक्रीज हुआ एंड उसके बाद ये इंक्रीज होते ही चला गया है। टू जीरो ट्वेंटी वन में भी इंक्रीज हुआ एंड टू जीरो ट्वेंटी टू में देखो ये काफी ज्यादा इंक्रीज हो गया, मतलब समझ रहे हो अब जो है इसका प्लेसमेंट जो है ये ऊपर की ओर भाग, आ, मतलब भाग रहा है। मतलब इधर कुछ लास्ट के एक दो साल में, तीन साल चार साल में इसका जो cut off है ना काफी इंक्रीज किया है, मतलब काफी ये बेहतर होते जा रहा है, मतलब इसकी प्लेसमेंट जो है इस पर काफी अच्छे तरीके से ध्यान दिया जा रहा है भाई, ठीक है। अब यहाँ पर जैसे देख ले, अगर परसेंटेज बात करें तो देखो सीएससी का लगभग हंड्रेड परसेंट बच्चों का, कई सारे बच्चे हायर एजुकेशन के लिए चल जाते हैं तो वो लोग प्लेसमेंट लेते नहीं है, ठीक है। तो लगभग हंड्रेड परसेंट बच्चों का प्लेसमेंट है यहाँ पर। आईटी में अगर देख लें तो आईटी में सेवेंटी फाइव परसेंट बच्चे, ठीक है। ईसी यहाँ का काफी बेहतर है, ठीक है। ईसी के लिए हम देखो अगर वेस्ट बंगाल के अंदर ईसी का अगर बात करते हैं तो दो कॉलेज बहुत ही बेहतर है। पहला तो आपका Haldia institute of technology and next आपका Netaji Subhash Chandra subhash engineering college, मतलब जिस कॉलेज के बारे में हम लोग चर्चा कर रहे हैं, ये दो कॉलेज अगर इसी लेना चाहते हो ये दो कॉलेज ले सकते हो, बहुत ही बेहतर है, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं इलेक्ट्रिकल की, तो यहाँ पर इलेक्ट्रिकल का भी प्लेसमेंट है जो कि आईटी के कंपेयर में, आईटी के बराबर में है, सोच रहे हो। और उसके बाद एईआईई का देख लो तो ये देखो ये ईसीई के कंपेरिजन में इसका भी प्लेसमेंट है, मतलब यहाँ पर प्लेसमेंट पे अभी काफी ध्यान दिया जा रहा है, मतलब लास्ट के कुछ समय से ये इस पर प्लेसमेंट पे काफी आ, मतलब इस पर ध्यान दिया जा रहा है ताकि और अच्छा से अच्छा प्लेसमेंट, ज्यादा से ज्यादा बच्चों का प्लेसमेंट लग पाए, ठीक है। और यहाँ का average placement and highest placement की अगर हम बात कर लें तो देखो हाईएस्ट पैकेज जो है वो आपका कितना चल जाता है भाई, सिक्सटी एलपीए चला गया है, ठीक है। ये टू जीरो ट्वेंटी टू में गया है भाई sixty LPA and average package की बात करें तो ये कितना गया भाई, सिक्स एलपीए। मतलब आरओआई कह सकते हो तुम कि अगर आपका मतलब यहाँ का कॉलेज फी भी जो है वो भी आपका सिक्स, सिक्स लाख है पूरा चार साल का, ठीक है। तो मतलब आरओआई कह सकते हो कि ठीक है, मतलब बहुत ज्यादा अच्छा नहीं, बहुत ज्यादा खराब भी नहीं, ठीक है। जिस टाइप से आ, आ, को, मतलब हमारा कॉलेज है, ठीक है, उसके हिसाब से इसका आरओआई काफी अच्छा है, ठीक है।
एंड यहाँ पर कौन-कौन सी कंपनी विजिट करती है, तो यहाँ पर देख सकते हो कि एक से एक कंपनी जो है वहां पर कुछ कंपनीज को मैंने यहाँ पर नोट डाउन करके रखा हुआ है, ठीक है। बहुत सारी कंपनी का मैंने यहाँ लिस्ट भी नहीं लाया, जैसे अमेजॉन हो गया आया हुआ है, ठीक है, बजाज हो गया, ठीक है, इधर चेक हो गया, ठीक है, डिश टीवी हो गया, यहाँ पर देख लो, मतलब काफी अच्छी अच्छी कंपनी यहाँ पर आ रखी है, ठीक है, गोदरेज हो गया, मतलब हर तरीके का कंपनी यहाँ पर आ, आ रखा है। बहुत सारा कंपनी का तो मैंने लिस्ट नहीं दिया है, लेकिन देखो लास्ट ईयर जो जिस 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 कंपनी मतलब कौन कौन सी कंपनी कितना बच्चों को लेकर के गई है, अमेजन को अमेजन कितना लेकर के गई है, एसेंचर कितना लेकर के गया है, ठीक है, इन सारे का लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मैं एक गूगल ड्राइव का लिंक दे दूंगा, वहां से जाकर के आप देख सकते हो कि कौन कौन सी कंपनी में कितने कितने बच्चे प्लेस्ड हुए, ठीक है, और इसके हिसाब से आप जाकर के इस प्लेसमेंट यहाँ पर आप बात कर सकते हो, ठीक है भाई। अब देखो उसके पहले देखो हम देखो यहाँ पर बात कर लेते हैं, यहाँ पर जो देखो मैनेजमेंट कोटा की हम बात कर रहे थे ना भाई, मैनेजमेंट कोटा के बारे में तो हम चर्चा ही नहीं किए। देखो मैनेजमेंट कोटा क्या होता है कि बहुत सारे बच्चे ना ना उनका Wbjee में अच्छा रैंक आ पाता है, ना JEE mains में आ पाता है, तो उन लोगों को जरूरत होता है कि भाई कुछ एक्स्ट्रा पैसे ले लो, ठीक है, कुछ एक्स्ट्रा पैसे ले लो लेकिन मेरा एडमिशन ले लो, ठीक है। तो ये जो जितने भी प्राइवेट कॉलेज होते हैं ना, तो वो क्या करते हैं, दस परसेंट सीट ऐसा रखते हैं कि वहां पर मैनेजमेंट के थ्रू एडमिशन लेते हैं और वहां पर जो एक्स्ट्रा पैसे लेते हैं उसका यूज करते हैं भाई किसके लिए, कॉलेज के डेवलपमेंट के लिए, ठीक है, किसके लिए, कॉलेज डेवलपमेंट के लिए काम करते हैं, ठीक है। तो उसके थ्रू भी आप एडमिशन ले सकते हो। ये टेन परसेंट सीट जो है वो आपका मैनेजमेंट कोटा के थ्रू जाता है। अगर आप मैनेजमेंट कोटा के थ्रू इस कॉलेज के अंदर एडमिशन लेना चाहते हो तो नीचे गूगल फॉर्म दिया गया है, आप जा करके फॉर्म को फिलअप कर सकते हो एंड इस कॉलेज में वापस से आप एडमिशन ले सकते हो, ठीक है। तो अ, अगर इसी टाइप का अ, आपको और भी कॉलेजेस का रिव्यू वीडियो चाहिए होगा भाई तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड अच्छा लगा हो तो इसे लाइक जरूर करना भाई एंड ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के पास शेयर जरूर करना। मिलते हैं इसी के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care. पढ़ते रहो, मुस्कुराते रहो एंड मचाते रहो। Bye bye everyone.